दोस्तों, आज हम honda grazia स्कूटी के speedometer के बारे में थोड़ा सा डिस्कस करेंगे, इसके फंक्शंस को जानेंगे। इसमें एक फंक्शन है Bluetooth का, मैसेज का और कॉल का। क्या वो फंक्शन काम करते हैं? और ये तो मैं आपको बताऊंगा, और साथ में आपको इको की लाइट को अगर बंद है तो जलाना और जला है तो बंद करना बताऊंगा। अगर आपको आता है तो आप इस वीडियो को छोड़ सकते हैं, अगर आप सीखना चाहते हैं तो बिल्कुल आप सीख सकते हैं। दरअसल इस मीटर को मैंने रिपेयर किया है जस्ट अभी कुछ देर पहले ही, और इसका वीडियो अपने मेन चैनल पर डाल दिया है। इस मीटर के अंदर जो भी फॉल्ट था उसका सॉल्यूशन बहुत ही आसान तरीके से मैंने बताया है। इसके साथ साथ मैं कई मीटर्स की Repairing करता हूँ, अलग अलग कंपनी के हैं, अपाची है, पल्सर है और बहुत सारे मीटर्स की Repairing कर चुका हूँ। सभी का वीडियो आपको मेरे मेन चैनल पर मिल जाएगा। अगर आप सीखना चाहते हैं तो आइए उस चैनल पर आपको डिटेल से मैं सिखा दूंगा, या फिर इस वीडियो के आपको डिस्क्रिप्शन या फिर कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। अब बात करेंगे Bluetooth के फंक्शन की। अगर आप नॉर्मल देखें तो आपको फंक्शन नहीं दिखेगा, आपको उस फंक्शन को देखने के लिए थोड़ा सा ध्यान से देखना पड़ेगा। मैं कैमरा को थोड़ा सा क्रॉस से आपको दिखा दूँ। यहाँ पर देखिएगा, मे बी आप लोगों को अब दिख भी गया होगा वो फंक्शन। ये Bluetooth का है, मैसेज का है और एक कॉल का है। क्या ये फंक्शन काम करता है? तो इस पर बहुत सारी वीडियो बनी है, फेक वीडियो हैं, बट वो फंक्शन अभी तक काम नहीं किया है। हाँ, अभी अपडेट आ गया होगा या फिर अपग्रेड आ गया होगा, उसका तो मुझे नहीं पता, बट ये जो ओल्ड मीटर थे इसमें सिर्फ वो फंक्शन हाइड किए हुए हैं, ये फंक्शन वर्क नहीं करते हैं। तो अगर आपके पास भी grazia का कोई अपडेट मीटर है, अपडेट वर्जन है, तो बताइए क्या अभी वो काम कर रहा है, कमेंट करके बताना। एंड अब मैं इको के लाइट की बात करूंगा। यहाँ पर हमें पांच लाइट्स ऊपर के पैनल पे मिल जाती हैं, वन टू थ्री फोर फाइव। ये इंजन की है, बाकी ये इको की हैं। और यहाँ पर ये लाइट किस चीज़ की है, मैं आप लोगों से सवाल कर रहा हूँ, इसका मुझे आप कमेंट करके बताना। ये लिखा रहता है इस लाइट के ऊपर और एक टर्न सा बनाया रहता है गोला। सो बताना कि ये किस चीज़ के लिए चलता है। अगर आपको मीटर के ऊपर दिखाऊं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये निशान किस चीज़ का है, बताना आप। ये लिखा हुआ है और ये राउंड करके बनाया हुआ है, ये निशान किस चीज़ का है, ठीक है। आ, कुछ सवाल आप लोगों के लिए भी होने चाहिए। एंड यहाँ पर इस मीटर में आ, इको की लाइट अगर बंद हो जाए या फिर आपको बंद करनी है तो किस तरीके से बंद कर सकते हैं। चलिए, तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले चलिए मैं थोड़ा सा इसको पकड़ लेता हूँ और यहाँ पर जो बटन मिलता है उसको आप चार पाँच सेकंड के लिए प्रेस करके रखेंगे। इसके बाद आपको एक सेकंड में सही से प्रेस करता हूँ। इसके बाद मैं एक सेकंड, हिल जा रहा है बार बार, तो यहाँ पर होना चाहिए ये फंक्शन को चालू करने के लिए ये किलोमीटर पे आना चाहिए। उसके बाद आपने इसको तीन चार सेकंड के लिए प्रेस करना है, ठीक है। प्रेस करने के बाद ये तीनों लाइट ब्लिंक करने लगेंगी। इसके बाद यहाँ पर ऑफ़ किया है तो उसको एक बार दबा के ऑन कर लें, ऑन कर लें और देर तक इसको प्रेस करने के लिए, सॉरी सेट करने के लिए प्रेस करें देर तक और ये लाइट हमारी चालू हो जाती है। और अगर आपने इसे फिर से बंद करना है तो फिर आपने वही स्टेप्स फॉलो करना है और इसको टर्न ऑफ कर लेना है, जो मैंने बताया था फंक्शन, उसको टर्न ऑफ कर लेना है। एंड यहाँ पर इस वीडियो से बहुत कुछ आपको सीखने के लिए मिला होगा और डिटेल से अगर repairing सीखना चाहते हैं तो आप दिए गए जो लिंक है उसको क्लिक करें कमेंट बॉक्स में और वहाँ से सीख सकते हैं। उस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। एंड यहाँ पर आपको पता होगा इसकी डिस्प्ले में लाल कलर की लाइट जलती है, बट मैंने इसको मॉडिफाई किया हुआ है। इसको ये देखिए यहाँ पर वाइट कलर की लाइट बनाई हुई है। अब इसके डिस्प्ले में वाइट कलर की लाइट जलती है। मैं सेटअप की लाइट बंद करके आपको दिखाता हूँ। देखिए तो सारी लाइट्स मॉडिफाई हो जाती हैं और एक लाइट ये फ्यूज भी थी वो भी रिपेयर की है। बाकी जितनी भी है किसी भी लाइट को आप किसी भी कलर की बना सकते हैं मॉडिफाई करके। तो उस वीडियो को देख लेना। बाकी इस वीडियो को लाइक और एक प्यारा सा इस वीडियो में कमेंट कर लेना। Thank you so much watching this video.